Hello everyone and welcome to the class. आपने पहले पार्ट में Degrees से रिलेटेड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझा होगा और मैं आशा करता हूँ कि आपको अच्छे से वो कॉन्सेप्ट समझ भी आ गए होंगे। आज हम इस सेकंड पार्ट में करने वाले हैं कि किस तरीके से Degrees का ट्रांसफॉर्मेशन किया जाता है। Let's start the journey. Transformation of degrees को हम लोग कुछ एग्जांपल्स और पिक्चर्स के थ्रू समझते हैं। सबसे पहले तो हम ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में समझ लेते हैं कि ट्रांसफॉर्मेशन है क्या। ट्रांसफॉर्मेशन होता है कि फॉर्म हम सेंटेंस की जो स्ट्रक्चर है या फॉर्म है उसको हम चेंज कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि जो मीनिंग है, जो भाव है, वो सेम रहना चाहिए। तो कुछ एग्जाम्पल्स और पिक्चर्स के थ्रू इसे समझ लेते हैं। जब मैं यहाँ पे देखता हूँ एक सेंटेंस जो कि लिखा है Riya is taller than Priya, ये बात आपको समझ आ रही होगी कि ये जो गर्ल है वो रिया है और ये जो गर्ल आपको दिखाई दे रही है ये है यहाँ पे प्रिया। तो जब मैंने कहा कि Riya is taller than Priya, आपको बात अच्छे से पिक्चर के थ्रू समझ आ गई कि Riya is taller than Priya. और आपने एक चीज यहाँ पे समझ ली होगी कि टोलर जब गिवन है तो इसका मतलब ये क्या है, ये comparative degree है और साथ में इसके बाद देन भी लगा हुआ है। आपको समझ आ गया टोलर से ही कि ये क्या है, ये comparative degree है। मान लीजिए कि मुझे इस सेंटेंस को, इस Degree को, comparative degree को ट्रांसफॉर्म करना है positive degree में। किस Degree में? positive degree में इसका ट्रांसफॉर्मेशन हमें करना है। तो आप एक बार तो ये देखें कि जब मैं positive degree में इसे ट्रांसफॉर्म करूँगा तो मैं बार-बार ट्रांसफॉर्म क्यों बोल रहा हूँ कि वहाँ पे क्या होगा, फॉर्म तो चेंज हो जाएगी लेकिन मीनिंग कभी भी चेंज नहीं होना चाहिए, भाव वो ही रहना चाहिए। होता कुछ भी नहीं है कि हम एक बात को दूसरे तरीके से कह देते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये लिखा है Riya is taller than Priya, मैं ये भी तो कह सकता हूँ कि प्रिया इतनी टोल नहीं है जितनी कि रिया है, ये बात भी तो सेम है। तो हम क्या करते हैं positive degree में, तो आपको पता है टोलर है तो हम टोल को यूज करेंगे, और साथ में आपको पता है कि सो एज या एज एज का यूज भी हम किसमें करते हैं, positive degree में। ये आपने फर्स्ट पार्ट में समझ लिया है। तो इस सेंटेंस को मैं positive degree में कुछ इस तरीके से लिख सकता हूँ कि Priya is not as tall as Riya. देखो बात सेम ही है, मैंने कह दिया कि प्रिया इज नॉट, मैंने इसे पहले नेगेटिव में चेंज किया क्योंकि मेरे कहने का तरीका जो है वो दूसरे तरीके से मैं बात को कह रहा हूँ कि Priya is not as tall as Riya.
पहला सेंटेंस ये था कि Riya is taller than Priya, तो मैं कहना चाहता हूं कि प्रिया इतनी टॉल नहीं है जितनी कि रिया है, तो इसको इस तरीके से लिख दिया Priya is not as tall as Riya. आपने इसे नेगेटिव में कन्वर्ट किया और फिर आपने यहां एज और एज यूज किया और यहां इन दोनों के बीच में आपने यूज किया positive degree को और आपने लिख दिया टोल। तो आपका सेंटेंस कुछ ऐसे बना, Priya is not as tall as Riya. और मैं यहां पे क्योंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है तो मैं सो का यूज भी इधर कर सकता हूं, तो ये हो सकता है Priya is not so tall as Riya. तो एज टॉल एज रिया भी सही है and so tall as Riya भी यहां पे सही है। अब हम आगे बढ़ते हैं और ये सेंटेंस आप देख लेते हैं कि सेंटेंस वैसा ही है। अब प्रिया की जगह यहां पे आपको मिल गया है शी, रिया की जगह, सॉरी रिया की जगह आपको यहां मिल गया है शी, और सेंटेंस ऐसा हो गया कि she is taller than Priya, she is taller than Priya. Sentence वही है, पहले क्या लिखा था, Riya is taller than Priya, अब क्या कर दिया, she is taller than Priya. मैं इसी तरीके से इसे positive degree में कन्वर्ट करूंगा, ट्रांसफॉर्म करूंगा कि यहां लिखेंगे Priya is not as tall as. अब उसके लिए क्या लगाना है ये देखने वाली बात है कि एज टॉल एज हर लिखें या एज टॉल एज she लिखें। तो ये देखते हैं यहां पे कि यहां ग्रामेटिकली आपको क्या लिखना चाहिए, शी लिखना चाहिए। Priya is not as tall as she. Actual में कहने का मतलब क्या होता है कि Priya is not as tall as she is होता है, लेकिन धीरे धीरे हमने क्या किया, इस इज को जो है वो पहले ब्रैकेट में लिखना स्टार्ट किया और फिर धीरे धीरे इसे क्या है हटा दिया। तो एक्चुअल में जो मतलब है इसका वो यही है कि Priya is not as tall as she is. तो हमने इज जो है वो यहां से हटा दिया और हमने लिख दिया Priya is not as tall as she. यहाँ पे हर भी हम बोलचाल की भाषा में जो है वो हर भी बोल देते हैं, लेकिन ग्रामेटिकली जो है वो सेंस यही है, she is का सेंस होता है, इसलिए हमें क्या लगाना चाहिए, हमें यहाँ शी का यूज करना चाहिए। अगर ही होता है तो ही का यूज करना चाहिए, तो हिम का यूज नहीं करना चाहिए। शी है तो हमें हर का यूज नहीं करके शी का यूज ही करना चाहिए। तो ये सेंटेंस जो है वो आप देख लें, Priya is not as tall as she, मतलब तो वही है, Priya is not as tall as she is. तो हम आगे बढ़े और सेंटेंसेस देख लेते हैं। ये देखिए, ये आपको समझ आ गया कि Raghav is as handsome as Manu. ये है यहां पे राघव और ये है यहां पे मनु। तो Raghav is as handsome as Manu. मैं कहना चाहता हूं कि राघव उतना ही हैंडसम है जितना कि मनु है।
राघव उतना ही हैंडसम है जितना कि मनु है। तो पिक्चर के थ्रू आप देख लो, एक तो आपको ये समझ आ गया होगा कि ये जो यहाँ पे Degree है एज एज का यूज किया है और यहाँ हैंडसम जो है वो क्या है, अब ये positive degree है। आपको बात समझ आ गई होगी कि ये क्या है, ये positive degree है। Raghav is as handsome as Manu. मान लीजिए कि मुझे इसे comparative degree में ट्रांसफॉर्म करना है और किस तरीके से मैं कन्वर्ट करूंगा इस, अ, positive degree को comparative degree में। अब देखिए बात क्या है कि Raghav is as handsome as Manu, तो मैं कहना चाहता हूं कि मनु जो है वो राघव से ज्यादा हैंडसम नहीं है। इसका मतलब वो सेम दोनों ही क्या है, एज हैंडसम एज, मतलब दोनों ही बराबर ही हैंडसम है। तो यहां पे मैं कहना चाहता हूं कि मनु जो है वो राघव से ज्यादा हैंडसम नहीं है। तो मैं कुछ इस तरीके से कह दूंगा कि Manu is not more handsome than Raghav. देखिए क्या हुआ, हैंडसम positive degree है, मोर हैंडसम क्या है, मोर हैंडसम आपका हो गया comparative degree, and most handsome क्या हो गया, वो हो गया superlative degree. हमने किस में इसको कन्वर्ट करना है, हमने कन्वर्ट करना है इसे कंपैरेटिव में। देखो Raghav is as handsome as Manu, मैं इसको क्या कह रहा हूं कि Manu is not more handsome than Raghav, कि राघव से ज्यादा हैंडसम नहीं है, दोनों ही क्या है, बराबर ही हैंडसम है। तो Manu is not more handsome than Raghav, इस तरीके से मैं इसे comparative degree में कन्वर्ट कर दूंगा। तो आपको एक बात समझ आई, यहां पे जो ये सेंटेंस लिखा है ये अफर्मेटिव सेंटेंस है और मैंने किस में कन्वर्ट कर दिया इसको, यहां पे नेगेटिव में कन्वर्ट किया, इसी बात को दूसरे तरीके से कहने के लिए। मान लीजिए कि यहां पे नेगेटिव होता तब मैं क्या करता, यानी कि यहां पे नॉट होता तो मुझे यहां पे अफर्मेटिव जो है वो लिखना पड़ता। मान लीजिए ऐसे आ जाता कि Raghav is not as handsome as Manu, Raghav is, मान लीजिए ये सेंटेंस ऐसे होता कि Raghav is, Raghav is not as handsome as Manu, कि राघव मनु जितना हैंडसम नहीं है। तो मैं क्या कहता कि मनु राघव से ज्यादा हैंडसम है, तो यहां से ये नॉट मुझे हटाना पड़ता, यानी कि यहां अगर नॉट लगा है तो मुझे यहां से हटाना पड़ेगा और यहां अगर नहीं लगा है तो मुझे यहां पे लगाना पड़ेगा। तो पॉजिटिव को कंपैरेटिव में या कंपैरेटिव को पॉजिटिव में करते हैं, तो ये बात आप थोड़ा सा ध्यान रखें। और सबसे बड़ी बात जो ध्यान रखनी है वो यही है कि आपको बात का भाव देखना है और आपको, अ, जो भी Degrees है, positive degrees या फिर comparative degree, तो उसमें किस तरीके से, क्या एज एज का यूज सही है, सो एज का यूज सही है, Degree सही यूज है या नहीं, और फिर आपको बात का मतलब जो है वो समझ आ रहा है कि वही मतलब निकल रहा है या नहीं, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये बात आपको समझ आ गई कि जब मैं कहता हूं कि Raghav is as handsome as Manu, कि उतना ही हैंडसम है जितना कि मनु है, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि मनु ज्यादा हैंडसम नहीं है, दोनों ही क्या है, बराबर ही हैंडसम है। तो Manu is not more handsome than Raghav. अब ये देख लेते हैं, ये आपको समझ आ गया कि ये कौन सी Degree है, ये Superlative degree है। यहां लिखा है कि Riya is the smartest girl in the class, Riya is the smartest girl in the class. तो यहां पे ये रिया है और हमने कह दिया कि smartest girl in the class. तो ये कौन सी Degree है, आपको समझ आ गया कि यहाँ पे हमने ये द का यूज किया और ये ई एस टी का यूज किया, आपको पता है कि ये Superlative degree है। अब मान लीजिए कि हमें इसे कन्वर्ट करना है, इसे कन्वर्ट करना है हमें किसमें, positive degree में। तो इस Superlative degree को पॉजिटिव में मैं कुछ इस तरीके से कह सकता हूं, no other girl in the class is as smart as Riya, no other girl in the class is as smart as Riya. तो मैं नो अदर से, जब आपको Superlative कहीं भी दिखाई देता है और पॉजिटिव में आपको कन्वर्ट करना हो तो जनरली हम नो अदर से स्टार्ट कर देते हैं। देखिए, no other girl in the class is, ये क्या लिखा हमने, एज और एज, इसके बीच में हमने यहां positive degree लिखी, एज स्मार्ट एज रिया। आप सो स्मार्ट भी लिख सकते हो, और सो क्यों लिख सकते हैं, क्योंकि यहां नेगेटिव है इसलिए मैं सो का यूज भी यहां कर सकता हूं। तो मैं लिख सकता हूं no other girl in the class is so smart as Riya, या फिर एज स्मार्ट एज रिया मैं यहां पे लिख सकता हूं। और बात का मतलब भी तो यही है, Riya is the smartest girl in the class, और मैं कहता हूं कि no other girl in the class is as smart as Riya. आपको बात का भाव भी समझ आ गया, स्ट्रक्चर भी अच्छे से समझ आ गया कि यहाँ पे, यहाँ ये देखिए एज और एज का यूज है और ये positive degree है और बात का जो भाव है वो भी सेम निकल रहा है। मान लीजिए कि इसे comparative degree में कन्वर्ट करना है, इसे comparative degree में कन्वर्ट करना है, तो कंपैरेटिव में आप तो स्मार्टर यूज करना पड़ेगा और देन यूज करना पड़ेगा, स्मार्टर और देन यूज करना पड़ेगा। लेकिन किस तरीके से लिखेंगे वो हम क्या है, रिया से ही स्टार्ट करेंगे। जब Superlative degree है तो जब मैं पॉजिटिव में लिखता हूं तो नो से स्टार्ट करता हूं, नो अदर से स्टार्ट करता हूं। लेकिन अगर मुझे कंपैरेटिव में लिखना है तो रिया से ही स्टार्ट करना पड़ेगा। देखिए, Riya is smarter, Riya is smarter, Riya is smarter than any other girl in the class, than any other girl in the class. देखिए है तो comparative degree, भाव इसका Superlative का ही आता है। Riya is smarter than Any other girl in the class. Riya is smarter than use किया। देखिए स्मार्टर से क्या हुआ, ये ये Comparitive Degree हो गई और इसके बाद देन हम यूज करते ही हैं। तो हमने रिया से ही सेंटेंस को स्टार्ट किया। जब मैं Superlative को Comparative में कन्वर्ट करता हूं तो वहीं से स्टार्ट कर दिया, रिया इज स्मार्टर देन, और क्या यूज किया हमने, एनी अदर गर्ल को यूज कर लिया, Riya is smarter than any other girl in the class. एक और तरीका होता है कि ये एनी अदर की जगह हम कुछ और भी लिख सकते होंगे। हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं, ऑल अदर गर्ल्स लिख सकता हूं मैं। एनी अदर गर्ल, यहां लिखा है any other girl in the class, उसकी जगह यहां पे ऑल अदर गर्ल्स भी लिखा जा सकता है। Riya is smarter than all other girls in the class या फिर any other girl in the class. I hope कि आपको ये बात समझ आ गई कि ये Superlative Degree है और अगर मैं इसे पॉजिटिव में कन्वर्ट करता हूं तो एज एज का यूज किया और यहां ये देखिए आपने यहां पे positive degree स्मार्ट लिख दिया और यहां स्टार्ट भी कहां से करना है, नो अदर से स्टार्ट करना है। जनरली आपको जब भी इस तरीके का सेंटेंस मिलता है Superlative तो पॉजिटिव जो है वो नो अदर से स्टार्ट हो जाता है और Comparative यहीं से स्टार्ट होता है। और किस तरीके से, रिया इज स्मार्टर देन लगाया और फिर क्या है एनी अदर या फिर ऑल अदर लिख दिया। एनी अदर तो गर्ल होगा और ऑल अदर क्या हो जाएगा, गर्ल्स हो जाएगा। ये बात भी आप यहां ध्यान रखें। फिर देखते हैं ये sentence, no other player is as good as Sachin, no other player is as good as Sachin. ये कौन सी Degree है आपको समझ आ गई होगी, ये Degree है positive degree. कैसे समझ आया कि ये एज एज से समझ आ गया और गुड से समझ आ गया, गुड से आपको समझ आया। अब गुड की Degrees तो आपको पता ही है, गुड है ये तो पॉजिटिव है और फिर क्या है, बेटर है एंड then क्या होती है, बेस्ट होती है। ये तो बहुत सिंपल है और ये आपको पता भी है, गुड बेटर बेस्ट। तो लिखा है no other player is as good as Sachin. अब मुझे कन्वर्ट करना है मान लीजिए Comparative में या Superlative में, तो मैं किस तरीके से कन्वर्ट करूंगा ये देख लेते हैं कि यहां जब लिखा है no other player is as good as Sachin, तो मुझे करना है Comparative में, तो मैं वहीं से स्टार्ट कर दूंगा सचिन इज, सचिन से, Sachin is better, Sachin is better than any other player. या मैं क्या कह सकता हूं, Sachin is better than all other players. तो हमने लिखा Sachin is better than any other player. ये क्या है आप देख सकते हैं, ये positive degree है, नो अदर से स्टार्ट हुई है, no other player is as good as Sachin, और हमने इसे Comparative में लिख दिया Sachin is better than any other player. और अगर मुझे Superlative में लिखना है तो बिल्कुल आसान है, मैं क्या लिख दूंगा, Sachin is the best player. तो ये देखिए किस तरीके से Sachin is the best player यहां लिखा जाएगा। तो बहुत आसान है, आपको बात का मतलब समझ आ गया। No other player is as good as Sachin की सचिन जितना बढ़िया प्लेयर तो कोई है ही नहीं, तो हम कहते हैं कि सचिन is better than any other player, या फिर मैं Superlative में कह देता हूं कि Sachin is the best player, जो कि बहुत ही सिंपल सा सेंटेंस है। अब हम आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं, लिखा है ये comparative degree है। अब comparative degree के चेंजेस करके देख लेते हैं। हमने अलग-अलग जो है वो, अ, ट्रांसफॉर्मेशंस जो है वो देखे हैं कि किस तरीके से हम ट्रांसफॉर्म करते हैं। ये लिखा है Rekha is taller than any other girl, ये रेखा है और लिखा है Rekha is taller than any other girl, Rekha is taller than any other girl. आपको समझ आ गया टोलर है तो क्या है, comparative degree है, और then तो लिखा ही हुआ है साथ में, आपको समझ आ गया कि Rekha is taller than any other girl. अगर इसे जो है वो हम चेंज कर, सॉरी कन्वर्ट करते हैं, चेंज वर्ड जो है वो यूज जनरली नहीं करना चाहिए। मैंने चेंज में एकदम जो है मैं कन्वर्ट बोल गया, तो चेंज इसलिए नहीं करना चाहिए कि चेंज में क्या होता है कि मीनिंग भी चेंज हो जाता है जनरली अगर चेंज वर्ड होता है। ट्रांसफॉर्मेशन या कन्वर्ट बोलते हैं तो इसमें थोड़ा बचाव रहता है कि इसमें जो सेंस है वो सेम आता है। तो यहाँ जो है जब हम कन्वर्ट करते हैं इस कंपैरेटिव को positive degree में, तो यहाँ चेंज कर दिया हमने, कन्वर्ट कर दिया हमने, नो से हमने लिख दिया no other girl is as tall as Rekha, no other girl. देखिए पॉजिटिव तो है, जनरली हम नो से स्टार्ट कर रहे हैं, no other girl is as tall as Rekha, और यहाँ पे अगर मुझे इसे ही करना है Superlative degree में तो मैं क्या लिखूंगा, Rekha is the tallest girl, Rekha is the tallest girl. तो ये तो आसान है, बिल्कुल आपको समझ आ गया कि ये comparative है, ये पॉजिटिव है और ये क्या है, ये Superlative है और किस तरीके से हमने इसे कन्वर्ट किया है। अब देखते हैं ये सेंटेंस, ये सेंटेंस जो है वो बहुत ही अच्छा सेंटेंस है। आपने अब तक जो पढ़ा था वो पढ़ा था Sachin is the best player, Sachin is the best player. जब मैं Sachin is the best player बोलता हूं तो क्या होता है कि सचिन बाकी सबसे जो है वो अलग हो जाते हैं और सबसे बढ़िया हो जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, सचिन जितना बढ़िया कोई भी नहीं है। जब मैं कहता हूं Sachin is the best player तो मैं क्या कह रहा हूं, सचिन से बढ़िया कोई भी नहीं है, सचिन सबसे बढ़िया है। लेकिन यहां जो है वो हमने Sachin is the best player नहीं लिखा, हमने लिख दिया Sachin is one of the best players. Sachin is one of the best players, मतलब बेस्ट प्लेयर्स और भी हैं, सचिन उनमें से एक है। मतलब मैं कह रहा हूं कि और भी बेस्ट प्लेयर्स हैं, सचिन उनमें से एक है। मैं कहूं कि धोनी भी बेस्ट प्लेयर है मेरी नजरों में, विराट भी बेस्ट प्लेयर है मेरी नजरों में, सचिन भी बेस्ट प्लेयर है मेरी नजरों में, तो Sachin is one of the best players, Sachin is one of the best players. अब आपको बात समझ आ गई कि वन ऑफ the का मतलब क्या हुआ, one of the best player का मतलब हुआ, one of the best players का मतलब क्या हुआ कि बेस्ट प्लेयर्स में से एक सचिन भी है।
अब पहले जो मैंने कहा था Sachin is the best player, तो उसमें तो सचिन सबसे बढ़िया थे। One of the best players कहते ही क्या हो गया कि और भी बेस्ट प्लेयर्स हैं, सचिन उनमें से एक है। अब मैं ऐसे तो नहीं लिख सकता, मान लीजिए कि मुझे यहाँ इसे, इस Sachin is one of the best players को कन्वर्ट करना है positive degree में, तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि no other player is as good as Sachin? वो तो बात गलत हो जाएगी। No other player is as good as Sachin मैं कहता हूँ तो बात गलत हो गई, क्योंकि नो अदर तो कह ही नहीं सकता, क्योंकि ये दो तो और है साथ में। जब मैं कह रहा हूँ कि no other player is as good as Sachin, तो ये जो है ट्रांसफॉर्मेशन सही नहीं है कि no other player is as good as Sachin, ये कहेंगे भाई हम है ना यहाँ पे, ठीक है, तो ये तो बात गलत होगी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि बहुत जो वेरी फ्यू प्लेयर्स, बहुत कम प्लेयर्स हैं जो सचिन जितने बढ़िया है। तो अगर वन ऑफ द कॉन्सेप्ट आपको कहीं भी मिलता है, Superlative के लिए होता है, Superlative degree के लिए होता है, वन ऑफ द बेस्ट या one of the tallest, one of the जो भी है, तो वन ऑफ द जो है उसके बाद क्या आती है, Superlative degree आती है। अगर उसे हमें कन्वर्ट करना है, ट्रांसफॉर्म करना है, अगर हमें इसे किसमें, पॉजिटिव में, तो मुझे वेरी फ्यू से स्टार्ट करना पड़ेगा और मैं कहूँगा कि very few players are as good as Sachin. यहाँ पे एज लगा देते हैं, नहीं लगा हुआ। Very few players are as good as Sachin लिखना पड़ेगा। वेरी फ्यू प्लेयर्स आर, मतलब बहुत कम प्लेयर्स है जो सचिन जितने बढ़िया हैं। तो ऐसा तो कह नहीं सकता कि नो अदर प्लेयर की कोई भी नहीं है, कुछ तो, कुछ लोग तो होंगे जो सचिन जितने बढ़िया है। इस सेंटेंस के अनुसार Sachin is one of the best players, तो मैं कहूँगा very few players are as good as Sachin. और अगर मुझे इसे comparative degree में लिखना है तो मैं कैसे लिखूँगा, सचिन इज बेटर देन, अब एनी अदर नहीं लिख सकता। जैसे क्या हो गया, Sachin is better than any other player में, तो फिर से क्या हुआ, सचिन जो है वो सबसे बढ़िया हो गए, बाकी को फिर छोड़ दिया हमने। इस सेंटेंस के अनुसार मुझे क्या लिखना पड़ेगा, Sachin is better than many other या मोस्ट अदर प्लेयर्स, कि बहुत से ऐसे और प्लेयर्स हैं जिनसे सचिन बढ़िया है। मैं ऐसे नहीं कह सकता कि सचिन ही सबसे बढ़िया है, कि बहुत से ऐसे प्लेयर्स हैं। देखिए मान लीजिए ये सचिन, ये बेस्ट है, ये बेस्ट है, ये भी बेस्ट है, तो सचिन क्या है, one of the best players हैं। और प्लेयर्स तो और भी हैं, ये बहुत सारे हैं। देखिए ये पूरा आप वर्ल्ड है जिसमें बहुत से प्लेयर्स होते हैं, ये बहुत से प्लेयर्स हैं यहाँ पे। तो मैं क्या लिख दूँगा, Sachin is better than most other players, या फिर Sachin is better than many other players लिखूँगा, तब ये इसका मतलब ये जो है वो निकल के आएगा। तो आप ये ध्यान रखें कि अगर आपको वन ऑफ द कॉन्सेप्ट मिलता है Superlative degree में, तो आपको positive degree में कहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा, वेरी फ्यू से। और आपको यहाँ पे जो Comparitive है उसमें एनी अदर की जगह क्या लगाना पड़ेगा, मोस्ट अदर या फिर मैनी अदर का यूज करना पड़ेगा। और आप ये भी देख लीजिए कि यहाँ प्लेयर्स हैं और यहाँ भी प्लेयर्स हैं, यहाँ भी प्लेयर्स हैं। तो आपने देखा कि noun जो है वो तीनों में ही क्या है, यहाँ प्लूरल होगा। और अगर कभी आपको मान लीजिए positive degree में वेरी फ्यू मिल गया तो आप समझ जाना कि अगर Superlative में चेंज करना है तो आप क्या लिखेंगे, वन ऑफ द लिखना जरूरी हो जाएगा। अगर मान लीजिए वेरी फ्यू का कॉन्सेप्ट आ गया और आपको Comparitive में यूज करना है तो then any other नहीं होगा, then most other होगा या फिर मैनी अदर होगा। मान लीजिए आपको ये ही सेंटेंस मिल गया, Sachin is better than most other players, any other player नहीं, मोस्ट अदर प्लेयर्स मिल गया, तो आपको समझ आ गया कि मुझे अगर Superlative लिखना है तो वन ऑफ द लिखना पड़ेगा और अगर Positive में कन्वर्ट करना है तो वेरी फ्यू से स्टार्ट करना पड़ेगा। तो one of the, very few and then most other या मैनी अदर, ये कॉम्बिनेशन जो है वो आप ध्यान रखें। ये बिल्कुल अलग बात है क्योंकि इससे आपको मतलब समझ आएगा कि वन ऑफ द को अगर आप कन्वर्ट करेंगे Positive में तो वेरी फ्यू, और अगर आपको सॉरी Positive में तो वेरी फ्यू एंड Comparitive में तो then many other या मोस्ट अदर को आप लिखेंगे। तो आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से यहाँ आपको ये कन्वर्ट करना है। अब ये बात समझ लेते हैं, ये हमारा लास्ट सेंटेंस है। ये मैंने क्यों सेंटेंस लिखा है, थोड़ा सा ये अलग सेंटेंस है। आपने अभी तो इस का यूज कर लिया था, ये सीधा यहाँ पे क्या आ गया, Sachin plays better than Mohit. ये मोहित है, ये सचिन है। हम कह रहे हैं कि Sachin plays better than Mohit, कि सचिन जो है वो मोहित से बढ़िया खेलते हैं। तो इसका मतलब क्या है, मोहित इतना बढ़िया नहीं खेलता जितना कि सचिन खेलते हैं। बात तो यही हुई। तो मोहित आपको नेगेटिव तो बनाना ही पड़ेगा, ये तो आपको पता ही है। तो कैसे लिखेंगे, ये प्लेज है, ये प्लेज जो है वो क्या है, वर्ब फर्स्ट फॉर्म है और इसके साथ हमने जो भी एस जो है वो ऐड किया हुआ है। तो हम इसको नेगेटिव जब बनाएँगे तो प्लेज का नेगेटिव क्या लिखेंगे हम, यहाँ लिखेंगे डज नॉट प्ले। तो मैं क्या लिखूँगा, Mohit does not play, Mohit does not play as dash as Sachin. ये एज डैश डैश में क्या आएगा, एज गुड आएगा तो गलत है। आप सोच रहे होंगे कि बेटर है तो बेटर का हमने positive degree क्या लिख दी, गुड लिख दी, तो गुड तो गलत हो जाएगा। हम ऐसा नहीं लिख सकते। आप ऐसा सोच रहे होंगे कि मोहित, आप इस तरीके से सोच रहे हैं, Mohit does not play as good as Sachin. आप ये सोच रहे होंगे, ये है गलत। Mohit does not play as good as Sachin. ये भी सही है, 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 ये गुड गलत है। गुड क्यों गलत है ये आप समझ लेते हैं कि गुड क्यों गलत है, क्या आना चाहिए गुड की जगह। देखो क्या होता है कि हम ये जो यहाँ पे बेटर है ये क्या है, ये एडवर्ब है, ये एडजेक्टिव नहीं है। हाँ एडजेक्टिव होता है तो क्या होता है, गुड बेटर बेस्ट। अगर ये यहाँ पे बेटर जो है वो एडजेक्टिव होता तो क्या होता, पॉजिटिव क्या हो जाती, गुड Degree पॉजिटिव जो है वो गुड हो जाता, बिल्कुल सिंपल है। लेकिन यहाँ ये एडजेक्टिव नहीं है ये बेटर, क्योंकि ये किसके बारे में और इंफॉर्मेशन दे रही है, प्ले के बारे में। और प्ले क्या है, वर्ब है, और वर्ब के बारे में जो और इंफॉर्मेशन देती है वो क्या होती है, वो होती है एडवर्ब। तो इसका मतलब बेटर यहाँ पे क्या है, एडवर्ब है। तो आप देखिए कि बेटर एडवर्ब है तो पॉजिटिव जो होती है वो वेल होती है। तो हम इस तरीके से लिखते हैं वेल, बेटर और बेस्ट। तो अब मुझे यहाँ पे ये पता है कि ये एडवर्ब है, तो एडवर्ब पॉजिटिव जो होगी वो क्या होगी, वेल होगी, ना कि गुड। अगर गुड लिख देता हूँ तो गुड तो एडजेक्टिव है। यहाँ पे ये जो बेटर है वो क्या है, वो यहाँ पे एडवर्ब है, इसलिए मुझे क्या लिखना पड़ेगा, इस तरीके से सेंटेंस को लिखना पड़ेगा, Mohit does not play as well as Sachin. तो यहाँ वेल लिखना पड़ेगा, यहाँ गुड जो है वो नहीं लिखा जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बेटर जो है वो क्या है, बेटर यहाँ पे एडवर्ब है, और एडवर्ब जो है इस एडवर्ब बेटर का जो positive degree होगी वो क्या होगी, वेल होगी। एडजेक्टिव है तो क्या होती, गुड होती, लेकिन यहाँ पे एडवर्ब है इसलिए इसकी positive degree क्या है, वेल है, इसलिए हमने लिखा Mohit does not play as well as Sachin. और हम ऐसे भी लिख सकते हैं Mohit does not play so well as Sachin, क्योंकि हम आपको पता है नेगेटिव सेंटेंस में तो सो एज भी लिख सकते हैं और एज एज भी लिख सकते हैं। आई होप कि आपको ये ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो समझ आ गया होगा, क्योंकि ये अगर आप ये चीज़ें कर लेते हैं, बहुत ही आसान सी चीज़ें हैं और आपको इसी तरीके का क्वेश्चन जो है वो मिलने वाला है। आप पिछले जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको करके देखें, आपको जो फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों में किया है उससे बाहर आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं मिलने वाला है। तो आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। कुछ लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल को, वो सब्सक्राइब कर रहे हैं, लाइक करें, शेयर करें और उन लोगों तक पहुंचाएँ जो कंपेटिटिव exams की तैयारी कर रहे हैं या फिर वो english को बहुत ही आसान तरीके से समझना चाहते हैं। Thank you very much and have a wonderful day.